हेलो, मैं हूं नितिन राठौर। आज मैं आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर आया हूं और ये जो वीडियो है ये एक और नए प्रोडक्ट के अनबॉक्सिंग के ऊपर है, जो कि मैंने अपनी मेरी Hyundai grand i10 nios car के लिए मंगवाया है। ठीक है, ये ऑनलाइन प्रोडक्ट मैंने परचेज़ किया है और इसके बारे में बताऊं तो ये है Usb charger है। ठीक है, और इसमें दो Usb पोर्ट हमें मिलते हैं। ये बोट कंपनी का चार्जर है। इस चार्जर को मेरा परचेज़ करने का सबसे बड़ा कारण एक और ये था कि इसमें हमें टू इयर्स का वारंटी मिल रहा है। बाकी जो ऑनलाइन मैंने दूसरे चार्जर देखे थे उसमें किसी में सिक्स मंथ का मिल रहा था, किसी में वन ईयर का मिल रहा था, और इस प्रोडक्ट में मुझे टू ईयर का कंप्लीट वारंटी मुझे मिला है। ठीक है, इसलिए मैंने ये प्रोडक्ट परचेज़ किया है। तो जैसे कि आप इसे देख रहे हैं, ये ड्यूल Usb पोर्ट के साथ में हमें मिलता है, जो कि एक Usb पोर्ट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है और एक Usb पोर्ट नॉर्मल चार्जिंग को सपोर्ट करता है। और इसमें जैसे कि आप देख रहे हैं, इसमें हमें एक Usb केबल भी फ्री मिलता है। ठीक है, और इसमें पीछे थोड़ा सा इसके बारे में जानकारी जैसे कि दी गई है कि किस हिसाब से वर्क करता है ये। इसमें जो फास्ट चार्जिंग का जो पोर्ट है, इसमें हमें 18 वॉट का मैक्सिमम आउटपुट मिलता है, जो Qualcomm 3.0 का पोर्ट है। और जो पहला जो पोर्ट हमें मिलता है वो 7.5 वॉट मैक्सिमम आउटपुट निकालता है, जो कि 5 वोल्ट और 2.1 एम्पियर का पोर्ट है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, इसकी अगर एमआरपी की बात करें हम, तो आपको बताऊं तो मैं एमआरपी जो कुछ है इस तरह से है। इसकी नाइन नाइन्टी नाइन की एमआरपी है, लेकिन ये जो प्रोडक्ट मुझे मिला है थ्री सिक्सटी फोर रुपीज़ में मुझे मिला है, जिसे मैंने परचेज़ किया है। तो इसकी मैं आपको अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ कि किस टाइप का प्रोडक्ट है ये। वीडियो में बने रहिए, मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं इस प्रोडक्ट की। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे टेप लगी हुई आती है, इसे मैंने कट कर दिया है। ठीक है, हम इसे ओपन करेंगे। ठीक है, इसे ओपन करते हैं तो हमें इसके साथ में मिलने वाले कंटेंट्स आपको बताता हूँ मैं। इसमें हमें कुछ इस प्रकार के कंटेंट्स मिलते हैं। एक ये माइक्रो Usb केबल मिलती है और एक ये Usb charger हमें मिलता है। ठीक है, इसमें ड्यूल पोर्ट आपको जैसे कि मैंने पहले बताया है। इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है और फिनिशिंग भी काफ़ी अच्छी है। मतलब ऐसा फील नहीं हो रहा है कि कोई बहुत हल्का चार्जर है, बहुत मतलब हैवी फील हो रहा है मुझे। ठीक है, और केबल की अगर बात करूँ तो इसमें जो हमें केबल मिल रही है ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है। जो नॉर्मल Usb केबल होती है, माइक्रो Usb केबल होती है, उनसे काफ़ी अच्छी है, बेहतर है। और इसमें जैसे कि ये आपको बताऊं तो ये भी मेटल फिनिश है, कोई प्लास्टिक नहीं है। और केबल भी एक मटेरियल, एक कॉटन टाइप के मटेरियल में कवर की गई है, जो रबर मटेरियल से थोड़ा सा डिफरेंट है और लाइफ भी अच्छी नज़र आ रही है कि लाइफ अच्छी रहेगी इस केबल की। और इसमें हमें कुछ इस टाइप का एक कार्ड मिलता है और एक ये ब्रांड कार्ड मिलता है जिसमें ब्रांड कैटलॉग है। इसमें ब्रांड के बारे में बताया गया है और इनके ब्रांड्स के प्रोडक्ट्स के बारे में बताया है। और एक हमें ये एक वारंटी कार्ड मिलता है जो कि टू इयर्स के लिए है। ये मैंने आपको पहले भी बताया कि इसमें टू इयर्स का वारंटी मिलता है। और साथ ही में हमें एक स्टिकर मिलता है बोट कंपनी के लिए कि इसे हम कहीं भी लगा सकते हैं। ठीक है, ये प्रोडक्ट हमें मिलता है अनबॉक्स करने पे। अब इसे मैं आपको प्लग करके बताता हूँ कार के Usb सॉकेट में। ठीक है, जैसे कि आप देख रहे हैं ये Hyundai grand i10 nios car है, तो इसके Usb कार में, Usb सॉकेट में मैं आपको प्लग करके बताता हूँ। जैसे ही मैं इसे प्लग करता हूँ, इस टाइप से इसे कुछ प्लग करेंगे हम। ठीक है, प्लग की करने के साथ ही जैसे कि आप लोग देखेंगे इसमें इल्यूमिनेशन लाइट ऑन हो गई है दोनों Usb में। अभी कार की चाबी ऑन है, जैसे ही मैं चाबी ऑफ करता हूँ तो ये चार्जर ऑफ हो जाएगा। ठीक है, जैसे देख रहे हैं। और जैसे ही कार की चाबी ऑन करूँगा मैं, ये ऑन हो गया तुरंत। इसकी जो केबल की लेंथ है आपको बताऊं तो लेंथ भी काफ़ी अच्छी लेंथ है इसकी। ठीक है, एक ये माइक्रो Usb पोर्ट है और अपोजिट साइड में हमें Usb पोर्ट मिलता है। ठीक है, Usb पोर्ट मिलता है। अगर फास्ट चार्जिंग है तो नीचे पोर्ट में लगाएंगे और नॉर्मल चार्जिंग फ़ोन सपोर्ट करता है तो ऊपर वाले पोर्ट में लगाएंगे। जैसे कि मैं आपको बताऊं तो ये इस टाइप से लगता है। ठीक है, लेंथ भी काफ़ी अच्छी है, चाहे फ़ोन हम यहाँ डैशबोर्ड पे रखें या ग्लव बॉक्स में या चाहे नीचे रखें, लेंथ काफ़ी सफिशेंट है इस केबल की। ठीक है, ये माइक्रो Usb केबल है। ठीक है, तो बताइएगा कैसा लगा मेरा बनाया गया ये वीडियो, और आप लोग वीडियो को लाइक भी कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।